हाय एवरीवन सो आज की रेसिपी है चिकन पुलाव। सॉरी मैंने थोड़ा सा स्टार्ट में जो है ना पाउडर्ड स्पाइसेस ले लिए, वो मैं आपके साथ शेयर करना भूल गई। तो यहाँ मेरा डेढ़ के जी चिकन है, जिसमें मैंने पाँच से छः चम्मच दही लिए छोटी बोल में। और ये जो पाउडर्ड स्पाइसेस है, इसमें है धनिया powder black pepper powder garam masala powder दो चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और बाकी जो हमारे खड़ा, जैसे आप देख सकते हैं, तेज़ पत्ता और बड़ी इलायची दो है इसमें, काली मिरी, लौंग, दालचीनी, ज़ीरा, शाह ज़ीरा, ये सब खड़े जो गरम मसाले हैं ना, उसे खड़ा खड़ा ही डालना है और हरी इलायची छोटी वाली जो है, वो भी मैंने इसमें डाले हुए तो खड़े गरम मसाले और पाउडर्ड स्पाइसेस में धनिया, जीरा, काली मिरी, गरम मसाला, ये चार पाउडर्ड स्पाइसेस इसमें है और पाँच से छः चम्मच दही। तो ये सब कुछ जो है ना मैरिनेट करके दो से तीन घंटा आप रख दीजिए। टाइम कम हो तो आधा घंटा, लेकिन मैरिनेशन ज़रूरी है। अब यहाँ पे मेरा चिकन मैंने, मैं दो तीन घंटे मैरिनेट अच्छे से कर दी थी और उसके बाद में यहाँ मैंने ये पतीली चढ़ाई है। तो इसमें अभी सबसे पहले जो है ऑयल गरम करके प्याज हमें इधर ब्राउन कर लेना है। प्याज को बिरयानी जैसा भी बहुत कड़क बरिस्ता नहीं करना है, लेकिन ब्राउन करना है, क्योंकि उससे जो है ना पुलाव में एक टेस्ट और कलर दोनों आएगा। तो अब ये हमारा हल्का सा गोल्डन गुलाबी अनियंस होके रेडी है। तो जो अभी मैरिनेटेड चिकन है हमारा, वो अब हम इसमें सारा इसके अंदर ऐड कर देंगे। और यहाँ पर इसी प्याज और तेल के साथ चिकन को हम तब तक के फ्राई करेंगे जब तक चिकन अपना थोड़ा सा पानी छोड़ दे और you know तेल में सौते हो जाए, एक हल्का सा thirty to forty percent cook हो जाएगा चिकन, उतना हमें इसे यहाँ पे फ्राई कर लेना है, ठीक है। <coughs> सॉरी तो फिर अभी यहाँ पे ये से हम फ्राई कर रहे हैं अच्छे से और ढक्कन लगा देंगे इस पर मैं थोड़ा सा ढक्कन लगा दी थी कि जो इसका you know aroma है वो बाहर नहीं निकले तो इसीलिए मैंने ढक्कन लगा के इसे कुक किया है इधर। और ओके मैरिनेशन में सॉल्ट भी है ओके गाइस तो यहाँ पे चिकन में हमने सॉल्ट जितना चिकन को चाहिए उतना डाल दिया है। बाकी जो हम राइस ऐड करेंगे तभी टेस्ट के हिसाब से और जो भी सॉल्ट लगेगा वो डालेंगे। अब यहाँ पे मैं पुलाव में पटेटोज़ डालती हूँ। आपकी मर्ज़ी, आपको नहीं डालना है, आप स्किप कर सकते हैं। मेरे घर में सबको पुलाव बिरयानी में you know बटाटा पसंद है, आलू सबका फेवरेट है, मेरा बेटे का तो बहुत ही फेवरेट है तो मैं पटेटोज़ इसमें भर भर के डालती हूँ। बाकी आपको नहीं चाहिए, आप वो पटेटोज़ को स्किप कर सकते हैं। लेकिन एक चीज़ है कि जब हम इसमें आलू डालते हैं ना तो चिकन पुलाव ना ज़्यादा ऑयली नहीं लगता, क्योंकि बटाटा जो है वो तेल को थोड़ा सा सोख लेता है, वो पी लेता है। तो चावल है ना अच्छे खुले भगते आलू डालने से, ठीक है। तो अब यहाँ पे चिकन आपने देखा है कि चिकन फ्राई हो गया, पानी भी छोड़ दिया है, उसके बाद उसका पानी भी मैंने सुखा दिया है। देख सकते हैं आप चिकन में ऑयल नज़र आ रहा है। तो बस इतना ही आपको चिकन को करना है कि उसका जो भी स्टॉक निकलेगा उसे भी रिड्यूस कर देना है। अब यहाँ पे इस स्टेज पे अपना पटेटोज़ इसमें हमने डाल दिया है। अब इसे आलू के साथ भी हम थोड़ा सा पाँच से सात मिनट के लिए फ्राई करेंगे। उसके बाद हम इसमें पानी ऐड करेंगे क्योंकि हमें उसी पानी में फिर हम राइस डालेंगे। पहले हम इसे फ्राई करने के बाद पानी इसलिए डालना है क्योंकि वो पानी जो है वही इसकी अखनी है और उसी अखनी में हमको राइस को कुक करना है, ठीक है? अब यहाँ पे ये ग्रीन चिलीज़ भी आपके ऊपर है आई I mean mean, कुछ लोग इसे नहीं भी डालते हैं क्योंकि जो गरम मसाले वो ऑलरेडी एक तीखा फ्लेवर पुलाव को दे देते हैं। अगर हरी मिर्ची स्किप करना चाहते हो तो आप कर सकते हैं आपको बिल्कुल पता भी नहीं चलेगा कि आपने मिर्ची नहीं डाली है क्योंकि ये पुलाव में इतना गरम मसाला होता है कि पता नहीं लगता। पर मैंने हरी मिर्ची डाल दी है क्योंकि इससे थोड़ा सा एक चिली का टेस्ट जो है ना वो बहुत अच्छा सा निखर के आता है पुलाव में। अब यहाँ देखें आलू को और चिकन को एक साथ मैंने पाँच से छः मिनट के लिए फ्राई कर लिए। अब उतना पानी डालना है जितना हमारा राइस है उसके हिसाब से। जैसे अब डेढ़ के जी चिकन में मैंने वन के जी के आसपास राइस ली हूँ तो वन के जी अगर राइस है तो वन लीटर वाटर आपको चाहिए, एक पूरी बॉटल पानी। तो मैंने लोटे के हिसाब से मेरा, मैं मेजरिंग मेरा है तो मैंने वो दो लोटा मैंने वाटर इसमें डाला है। अब यहाँ पे जैसे पानी में बॉईल आया वैसे ही हमने राइस ऐड कर दिए, ठीक है? ओके गाइस तो यहाँ पे अभी इस बार मैंने पुलाव में मेरा जो बिरयानी में बासमती राइस यूज़ करती हूँ, ये वो राइस मैंने नहीं लिया, ये मेरा रेगुलर राइस है जो डेली बेसिस पे हम लोग घर में खाते हैं, ये मेरा वो वाला रेगुलर कोलम राइस है, छोटे वाले। तो ये बासमती जैसे लंबे लंबे नहीं है बट येस मैंने इसमें बनाया, आप बासमती यूज़ कर ले, आपकी मर्ज़ी। बाकी मैंने जो डेली का मेरा राइस है, मैंने वही लिया है, क्योंकि इसका भी जो है ना टेस्ट वो अलग आता है। कभी ये भी ट्राई करना, ये बहुत अलग लगता है, ये इससे, इसका भी पुलाव बिरयानी अच्छा लगता है। अब जो सॉल्ट मैंने आपको बोला था कि राइस डालते वक्त हम इसमें सॉल्ट डालेंगे तो वही जो मैंने टेस्ट कर लिया और जो सॉल्ट डालना था डाल दिए। ये जो है, ये तो स्किप करना ही नहीं है, सारा फ्लेवर इसी से पुलाव में आना है। तो जो छोटी वाली हरी इलायची आती है, वो हरी इलायची, थोड़ी सी टुकड़ा, एक छोटा टुकड़ा जायफल, एक बड़ी जायफल को तोड़ के उसमें से छोटा सा पीस लेना है, जायफल और जावित्री। ये तीन चीज़ों को मैंने पाउडर हाथ से ही कूट के थोड़ा सा ले लिया है। हरी इलायची के दाने सारे बुक्का कर लेना अच्छे से, मुँह में नहीं आने चाहिए। हरी इलायची, जायफल, जावित्री, ये राइस डालने के बाद लास्ट में ही डालना है, ठीक है। अब यहाँ पे दम लगाने जैसा पानी सूख गया है तो बस अब इसे फॉइल से अच्छे से कवर करके और मैं इसके ऊपर ढक्कन लगा दूँगी। ओके, फॉइल वाला पार्ट जो है ना, ये आपको करना ही पड़ेगा, क्योंकि अगर फॉइल नहीं लगे ना तो क्या होगा, वो दम अच्छे से नहीं होगा एयर पास होने की वजह से, तो क्या होगा, चावल जो है ना वो कच्चे रह जाएँगे और नीचे जलने लगेंगे, क्योंकि पानी हमारा कम है। और मैंने दम पे रखते वक्त नीचे पैन रखा है, आप देख सकते हैं, डायरेक्ट चूल्हे पे नहीं रखा है, क्योंकि ये थर्टी से फोर्टी मिनट्स हमें इसे रखना है, ठीक है। अब यहाँ मेरा पुलाव तो रेडी है।
बाकी आप थर्टी फोर्टी मिनट्स अगर आपने गैस पे रखना है तो तवे के ऊपर ही रखना, वरना वो जल जाएगा। तो अभी आप देख सकते हैं मेरा पुलाव कितना अच्छी तरह से बन के रेडी हुआ है। सारे चावल खुले खुले पके, चिकन, आलू सब अच्छे से पका है। आप देखो एक भी आलू मेरा ओवर कुक हुआ नहीं है कि गल गया या टूट रहा है, ऐसे कुछ भी नहीं है। परफेक्टली कुक्ड पुलाव है ये। तो आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करना और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना मेरी रेसिपी आपको सबको घर में कैसी लगी। तो चले गाइस, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। अब मिलेंगे अगली वीडियो में। Bye bye, take care everyone.